आज की इस वीडियो में हम लोग सर Francis Bacon की लाइफ को डिस्कस करेंगे। अब इनको सर Francis Bacon इसलिए बोला जाता था क्योंकि ये ब्रिटेन के लॉर्ड हाई चांसलर रह चुके थे। इनका टाइम स्पैन था 1561 से लेकर 1626 तक। इनको लॉर्ड वेरुलम के नाम से भी जाना जाता है। अब दोस्तों, इन्होंने दोनों मेथड्स को फॉलो किया। इन्होंने साइंटिफिक मेथड्स को भी फॉलो किया और नेचुरल फिलोसॉफी को भी फॉलो किया। और इनके बाद में जो साइंटिफिक रेवोल्यूशन आया था ना, उसमें काफी हद तक रोल इनका भी था। इनको फादर ऑफ एम्पेरिसिज्म भी कहा जाता है। ये एम्पेरिसिज्म क्या होता है? जैसे कुछ लोग होते थे उस टाइम पर जो ये मानते थे कि हर चीज को एक्सपीरियंस करके सीखा जा सकता है। इस वर्ड का मतलब होता है द use of experiments और experience as the basis of your ideas. Francis Bacon, John Locke और डेविड ह्यूम, ये तीन लोग थे जिनको इस फिलोसफी का जनक माना जाता था, जिन्होंने इस फिलोसफी को पैदा किया। Francis Bacon एक मल्टी टैलेंटेड आदमी थे। ये राइटर थे, फिलोसोफर थे, लॉयर थे, स्टेट्समैन थे, साइंटिस्ट थे और एक एसेइस्ट थे। और ये सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं अपने एसेज के लिए। इन्हें एसेज लिखने की इंस्पिरेशन मिली थी। Francis Bacon को अगर एसेज लिखने की इंस्पिरेशन जिससे मिली थी, उस आदमी का नाम नोट कर लो, मिशेल डी मॉन्टेन। ये एक फिलोसोफर थे दोस्तों। इनके एसेज पढ़ने के बाद Francis Bacon को इंस्पिरेशन मिली अपने एसेज लिखने की। भले ही आज इंग्लिश लिटरेचर में Francis Bacon एसेज के फादर कहे जाते हैं, father of English essays Francis Bacon को कहा जाता है, लेकिन इनको इंस्पिरेशन यहां से मिली थी। अब मैंने आपको बताया कि फादर ऑफ इंग्लिश एसेज किसको कहा जाता है, Francis Bacon को, लेकिन प्रिंस ऑफ इंग्लिश एसेज किसको कहा जाता है, ये आप मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे। क्वीन एलिजाबेथ जो थी वो Francis Bacon को क्या कहकर बुलाती थी? Young lord keeper. Young lord keeper कहकर क्वीन एलिजाबेथ Francis Bacon को कहा करती थी। अब क्वीन एलिजाबेथ से तो इनकी ज़्यादा बनी नहीं, इनको कोई हाई पोस्ट उस टाइम पर तो मिली नहीं, लेकिन किंग जेम्स के टाइम पर इनको बहुत हाई पोस्ट मिली थी। 1603 में इनको नाइट की उपाधि मिलती है, जो कि एक बहुत बड़ी बात थी। और 1618 से 1621 तक ये लॉर्ड चांसलर रहे थे, जो कि एक बहुत बड़ी पोस्ट होती है। लेकिन 1621 ही इनके लिए एक खराब साल साबित हुआ। उस वक्त इन पर ब्राइबरी का यानी कि रिश्वतखोरी का इल्ज़ाम लगा था, जिसकी वजह से इन्हें जेल भी जाना पड़ा। दो लैंग्वेजेस पर Francis Bacon की बहुत अच्छी पकड़ थी। पहली लैटिन, दूसरी इंग्लिश। अपने शुरुआती वर्क्स इन्होंने लैटिन में लिखे थे और सिर्फ एसेज को इंग्लिश में लिखा है। और आज ये सबसे ज़्यादा जाने जाते हैं अपने एसेज की वजह से। इनके एसेज का फर्स्ट एडिशन पब्लिश हुआ था 1597 में। उस वक्त इनके 10 एसेज इनके फ़र्स्ट एडिशन में शामिल थे। फिर 1612 में, यानी 1612 में, इनके एसेज का सेकंड एडिशन पब्लिश होता है, जिसमें 38 एसेज शामिल थे। फिर उसके बाद थर्ड एडिशन पब्लिश होता है, जिसमें 58 एसेज शामिल थे। ये एफोरिस्टिक राइटिंग स्टाइल में लिखा करते थे। A P H O R I S T I C aphoristic. ये एफोरिज्म का मतलब होता है शॉर्ट से शॉर्ट सेंटेंस का यूज़ करना। बड़ी से बड़ी बात को कहने में या सच को कहने में जितने कम से कम वर्ड्स यूज़ हों, उतने कम से कम वर्ड्स का यूज़ करते थे। एफोरिस्टिक राइटिंग स्टाइल कहते हैं इसको। हिंदी में सुक्ति वाली भाषा। अलेक्जेंडर पोप ने Francis Bacon के लिए कहा है the wisest, brightest and meanest of mankind. ये आप याद कर लेना, अलेक्जेंडर पोप ने ये लाइन बोली है Francis Bacon के लिए। अब दोस्तों 1621 में इनको जब ब्राइबरी के इल्ज़ाम में अंदर जाना पड़ा था, जब ये बाहर आए तो इनकी सारी ऑफिशियल पोस्ट इनसे छीन ली गई थी। फिर इसके बाद इनके पास करने को क्या था, अपनी राइटिंग पर इन्होंने फोकस किया और टोटल नंबर ऑफ एसेज इनके हैं 58 एसेज। ध्यान रखना 58 एसेज लिखे हैं Francis Bacon ने। Francis Bacon अपने एसेज को डिस्पर्स्ड मेडिटेशन कहा करते थे। इसको नोट कर लेना। डिस्पर्स्ड का मतलब होता है सेपरेट थॉट्स जो होते हैं ना, अलग-अलग डिफरेंट डायरेक्शन से दिमाग में आते हैं। यानी Francis Bacon ऐसे एसेज लिखा करते थे कि अचानक से उनके दिमाग में कोई विचार आया तो उन्होंने पेन डाउन कर लिया, उस विचार को लिख लिया। देखिए दोस्तों, फादर ऑफ इंग्लिश एसेज किसको कहा जाता है? Francis Bacon को। लेकिन फादर ऑफ एसेज किसको कहा जाता है? जिनसे इन्होंने इंस्पिरेशन ली थी, French writer Michel de Montaigne. ये एक फ्रेंच फिलोसोफर थे, इनको कहा जाता है फादर ऑफ एसेज। आपको तीन क्वेश्चंस में कंफ्यूज किया जा सकता है, father of essays, father of English essays और प्रिंस ऑफ इंग्लिश एसेज। अब आप इन तीनों के जवाब कमेंट में लिखकर बताएँगे। वैसे तो इनके सारे एसेज इंपॉर्टेंट हैं, लेकिन तीन एसेज जो हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ऑफ स्टडीज, ऑफ ट्रुथ और ऑफ रिवेंज। इन तीनों एसेज को मैं चैनल पर कवर कर चुका हूं, अगर आपने नहीं देखे हैं तो जाकर देख लीजिए। और इन सब के अलावा एक नोवेल Francis Bacon ने लिखी थी जो कि इनकम्प्लीट है, जिसको कभी पूरा नहीं किया इन्होंने। न्यू अटलांटिस नाम था इसका। और ये नोवेल 1624 में लैटिन में पब्लिश होती है और 1627 में इंग्लिश में पब्लिश होती है। एक चीज़ ध्यान देने वाली ये है कि ये नोवेल जो है ये प्रभावित है एक टॉमस मोर की यूटोपिया, जिसको मैं चैनल पर कवर कर चुका हूँ, टॉमस मोर की यूटोपिया, उससे इंस्पिरेशन है इस नोवेल की, Francis Bacon ने ली थी। इसके अलावा इनको फादर ऑफ इंग्लिश एसेज क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये पहली बार एसेज को फ्रेंच लैंग्वेज से इंग्लिश लैंग्वेज में लेकर आए थे। और एक आखिरी बात ये कि इनका एक वर्क है नोवम ऑर्गेनम, एक एरिस्टोटल का वर्क है ऑर्गेनन, उसी के टाइटल का रेफरेंस है ये वर्क। इसको लैटिन में लिखा गया था और 1620 में पब्लिश करवाया गया था। अब खास बात यह है कि इसके अंदर एरिस्टोटल के वर्क को रिजेक्ट किया है Francis Bacon ने, और इसी वर्क नोवम ऑर्गेनम में इन्होंने इंडक्टिव मेथड की खोज की है। यहाँ पर हम Francis Bacon पर इस वीडियो को ख़त्म करते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी मिली होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।